द्रिश्टी आईएस के डेली करण न्यूस प्रोग्राम में आपका स्वागत है यह है खबर हमने दे इंडियन एक्स्प्रेस से ली है और खबर है क्रिप्टो करंसी में हुए सौदे का विवरण देना हुआ ज़रूरी देश की सबी कमपनियों को अपनी बैलन्स शीट में क्रिप्टो करंसी या वर्चुल करंसी में हुए सौदे का विवरण देना ज़रूरी कर दिया गया है इसके लिए कॉर्पोरेट मामलों के मंत्राले ने पहली बार निर्देश जारी किये हैं यह है विवरण कमपनियों को रेजिस्टर आफ कमपनी के साथ दाखिल अपने वित्तिय वक्तव्यों में देना होगा यह है आगा में वित्तिय वर्ष से लागू हो जाएगा नए निर्दशों के मुताबिक कंपनियों को क्रिप्टो करंसी या वर्चुल करंसी से जुड़े लेंदेन पर होने वाले लाब या अहानी का भी खुलासा करना होगा इसके अलावा किसी भी व्यक्ति से क्रिप्टो करंसी या वर्चिवर करंसी में ट्रेडिंग या निवेश करने के लिए अगर कोई डिपॉजिट या एडवान्स लिया गया है तो उसका भी ब्यॉरा देना होगा भारत में लगबग 10 मिलियन व्यक्तिकत क्रिप्टो निवेशकों का अनुमान है जबकि इस शेत्र में जुड़ी कमपनियों की संख्या ग्यात नहीं है सरकार के इस कदम से क्रिप्टो एसेट्स में संस्थाओं के निवेशकों बढ़ावा मिलने की उम्मीद है विश्व स्तरपर टेसला और माइको स्ट्रेटजी जैसी प्रमुख कमपनियां अपनी बैलन्स शीट पर बड़ी मात्रा में बिटकॉइन का वेवरण देती है इससे पहले सरकार ने क्रिप्टो करेंसी एंड रेगुलेशन ओफ अफिशियल डिजिटल करंसी बिल 2021 पेश किया है इस बिल का उद्देश्य सभी नीजी क्रिप्टो करंसी को प्रतिबंधित करना है इसके अलावा आधिकालिक डिजिटल मुद्रा के लिए कानूनी धाचा तैयार करना है झालावाँ